इसी पैकेज बना रहा है और पकेज को नाम जैसे पहले टेस्ट केसिस डिया था वैसी टेस्ट केसिस पैकेज को नाम जो जैसे थिए अब इस टेस्ट केसिस में जागव यह नहीं जाब में शिलीनिम कोड नहीं लिख रहा ब्राउजर ओपन करने का वो नेक्स प्राइब देखेंगे अभी में सिंपल जो है एक्सल से कनेक्शन कर रहा है तो उसके लिए हम दो क्या करते हैं प्राज मेरां सिंपलन से किन नाम निलीख कर रहा। और कर दरने को निल्डान से अधि जो कर हैं भी लिख सुछात्र निल्ड लोकर कि क्या कि इंच और समिकिंट वर्कभुक के नाम से प्रिस्ट नम ए क्यायव गए ऑर कल दो तो यह connect workbook नमकी एक simple class बन गई जिसमें मैं एक method बना रहा हूँ public void और एक method बना देते हैं connect to workbook workbook किसे कहते हैं यह मेरी workbook है student.xlsx और इसके अंदर sheets होती है multiple sheets होती है तो यह workbook कहलाती है यह जो xls file है इसे workbook कहते है तो कौन सी workbook से connection करना है तो उसके लिए हम लोग इसके अंदर एक parameter बहें दोते हैं workbook path कि कौन सी workbook से connection करते हैं अब इसके अंदर जाकर हम लोग एक package import करते हैं और वो package होता है import java.sql.start यह हमारे package का नाब है इसी को हम लोग jdbc कहते है java database connectivity jdbc जावा database connectivity तो यह SQL जो है यह एक library है जैसे util library देखी थे आपने जावा में IO library देखी थे उसी तरह के से SQL एक library है जो की क्या काम करती है Excel से connection करने के लिए आपको predefined classes और methods प्रोइक करते हैं तो यहाँ पर हम लोग एक object बना रहे हैं connection जैसे web driver driver is equal to null लिख रहे थे वैसे connection phone is equal to null connection एक interface java.sql.connection तो connection जो है जैसे web driver driver is equal to null लिख रहे थे तो web driver मैंने बताया था web driver एक interface होता है ठीक है उसी तरह के से यहाँ पर यह connection phone is equal to null connection एक interface है जो की कहां सा रहा है इस SQL package में सा रहा है जो मैंने भी उपर import करें अब यहाँ पर हम लोग क्या लिख रहे है यहाँ पर हम लोग एक पहले एक exception through करनी पड़ीगी अपने को exception यहाँ पर हम लोग एक लिख रहे हैं अब पहले लाइन एक मैंने लिख रहे है लाइन लिख रहे है लाइन क्या काम करती है अब यहाँ पर देखोगे इसको मैं ओपन करकर दिखा रहूं जस्ट आपको दिखाने के लिए कर रहे है तो इस जार फाइल में आपके पैकेज मिलेगा पॉम.googlecode.tescal sheet यह लाइबरेरी आड वी जावने है और इसके अंदर आपको मिलेगी है ड्राइवर क्लास तो मेरे को इसको रेजिस्टर कराना होते है यह ड्राइवर क्लास होती है यही एक्सेल की ड्राइवर की क्लास है जिसको यूज कर कम लोग एक्सेल से केनेक्शन तरह से तो यहाँ पर हम लोग लिख रहे हैं पॉम जो पैकेज कर लाइए .googlecode.escal sheet .googlecode.escal sheet और .driver class तो यह पैकेज हमारा इस jar files आ रहे है .googlecode.escal sheet.driver इह प्रिखानेके लिए पात के आपके इसको पॉपी-पेस्की करना है , यह star file भी मै हुआ आपको जैसे दुबर से दिखा रहे हूँ , जहाँ परen से पार हैं जही मैने बसt .pm.txt file कनते है यहाँ परääड करी, कर ये एड करोगे और शेव करोगे तो बीट कर जेगा और बिल्ट करकर उषक्क अपनेाफियाफ की प्रोजेक्ट में एड कर जेगा उसके बाद यह बाद राइवर रेजिस्टर को गया और ड्राइवर रेजिस्टर वने का अगला काम करना जो नेक् parfait एक अबड बनायो पर उसको इनिटालाई करने को और इस इकाइस को द्राइबर manager dot get connection, get connection, get connection, get connection के अंदर के जब किंगे JTBC, XLS, File, Workbook का अब मेरे को ड्राइवर मेनेजर फिर से एक किलास है, और ड्राइवर मेनेजर क्लास भी यह स्क्वल पैकेज से जा रहे है, मेंपर ह carbon गर्ड में ग्रास का मैंतर होता है था गड़ कनेक्शन हो जो की रीट में में कनेक्शन you to recommend ग Research Archive god connection है यह करे से और गेट कनेक्शन में लोगों ने वर्गुर्पका पात के एस हैं से डिभीस को जैटारना है करना एक कनेक्शन कर देगा और उसके बाद आप एक मैस्सिज दे सकते हो करनेक्टिड तू एक सब्सक्राइब करनेक्टिड तो यह बेसिकली हमने एक यह सिंपल किलास बनाई जिसके अंदर हम लोगे ने कनेक्ट वर्क बुक के नाम से जिसमें एक मैठ्व पनाया जिसमें हम लोगे ने पहली लाइन जो है वो रेजिस्ट्र कर रही है ड्राइवर को और उसके बाद दूसरी लाइन क्या काम कर रही है करनेक्शन विद वर्गुप करनेक्शन और रेटन में अब यह दो लाइन एक लाइन यह एक लाइन यह एक लाइन जिए एक लाइन जिए अब उसके बाद अगलक यह काम करना है यह तो मैंने इक बना यह एक अगला को लिखते हैं हैं एक और क्लास बनाते हैं और इसके नदर हम लोग इंसर्ट प्रते श्रम्ट में राट फीज्ट के नाम से प्लगाक नहीं क्लास गोने तो गिरत कोंपने का है तो पुसके लिए कुनेक्शन का होना जरूर मैंने वन टैम लिग दिया खागी जब भी मेरेको क sug और थी जरुटन करना पड़े तो वैसे हम यहाँ पर insert के अंदर जैसे पहले extends page कर रहे थे वैसे यहाँ पर extends connect workbook कर देए तो यह class inherit होगी इसमें और यहाँ पर आकर हम लोग एक मैसर बना जेते हैं पॉब्लिक वॉइड इंसर्ट डाटा पॉब्लिक वॉइड इंसर्ट डाटा इंसर्ट डाटा अब इंसर्ट कराने के लिए connection का होना जुरू है तो इसके लिए मैंने जैसे पहले inherited method open browser को call करा ले था था बैल से आप मैसर को call करा लेते हैं करनेक्ट तूर वर्क पॉब्लिक तो इस वाले method को यहां पर call करा ले हैं अब इस कंदर मेरे को path दे रहे हैं तो यहां से हम लोग path कॉपी कर लेते हैं कि मेरा d के अंदर इस वाले इस से अजय करेंट करना था है student.xlsx एक और चीज़ है रखिएगा यहां पर कईब लोग style यहां पर लेकिन फाइल के जो पात है यहां पर जो एक्सेंशन है वह एक्सेलेस एक्सेश्टूड़न.xlsx अब वाकि आप इसको जहां पर भी आपके अपने अप्की मेशीन पर इस फाइल को बना रखाओ उसका बस यहां पर उसको पात दे देना कम्प्लीट पास दे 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 तो यह क्या करेगा यह आपके वर्बुक से कनेक्शन एस्टैबलिश कर देगा पहले इतने ही चला कर देखते है इंसर्ट लाज को इनिश्लाइज कर लेटें और इंसर्ट लाटा को पॉल्टरा देखते हैं तो चेक कर लेते हैं तो चेक कर लेते हैं तो चेक कर लेते हैं कि वह आपको पुट में कर देखते हैं कि अधिक कर देखते हैं कि अधिक कर देखते हैं कि मेरे पास यहां पर को इंफरमिशन है वह उसने मेरे को देदी कि कनेक्टेट टू एक्सलेस से आप कैनेक्ट हो रहें तो अब कनेक्शन जब स्टैबलिश हो गया तो उसके बाद अगला काम है कि मेरे को एक इंसर्ट करने की स्टेट्मेंट बनाने तो उसके लिए हम लोग एस्कुल कुरी यूज़ करते हैं जैसे अब यह आप औरेकल से करते हैं पहले हमने करा होगा तो इंसर्ट इंटू टेबल नेम लिखते हैं या सेलेक्ट स्टार फ्रॉम टेवल नेम लिखते हैं वही का नेम लगकर, स्ट्मिक्ट, बढूर्ट, थाड़्यूट, गॉड्यूत , वही हरें यूज़ को होग वही हां टेट्रॉम जार जाते हैं तो हमारा वही कनेक्शन आप्डेटर बड़्यूग रहे थे पहले हम लोग रहे हैं तो ट्रॉम लोग एस्कुल को प्डेक्टर पी अब इस ही connection को अम लोग यहां पर यूज करते हैं तो connection का method होता है create statement जो return में statement object return करता है तो इसलिए यह भी SQL से आता है तो इसको भी import कर लेता है तो create statement में statement होता है तो statement हमारे फिर से interface है जो SQL से आता है और statement का method होता है एक्जिक्यूट update क्योंकि insert कर रहे है तो मैं लेकि टेबल को update कर रहे है तो execute update और execute update में हम लोग नॉर्मली SQL कुरी जैसे लिखे तो आसी लिखेंगे insert into लेकिन table नहीं है तो टेबल की जैके यहां पर sheet होती है तो यहां पर sheet का नाम आ जागा जो भी sheet का नाम है जैसे आपने लिखा sheet1 तो insert into sheet1 और इसके बाद brackets brackets में आएका column का नाम तो मैंने जैसे बताया कि first name जो माने जाता है तो उसको column name माने जाता है तो यहांका column name है f name, l name और h तो आपर हम लोकेंगे f name, l name, h तो insert into sheet1 और sheet1 के अंदर brackets के अंदर column के नाम, column का नाम, column का नाम, column का नाम, values तो values, simple SQL queries है जैसे पहले लिखते थे और values और जो भी characters होते हैं वो single quotes में आते हैं जैसे first name characters है, single quotes, प्रिया, कॉमा, दूसरा last name, कुमार, फिर कॉमा, age तो यह data है, जो हम लोग add कर ले हैं, क्योंकि first name characters है, तो single quotes में आएगा, double quotes नहीं दिखे जाते हैं, double quotes नहीं दिखे जाते हैं, क्योंकि double quotes और यहां पर start करेंगा, फिर कॉमा, last name, फिर कॉमार करेंगे, तो नॉर्मल SQL query हम लोग ने लिखते हैं, इसके बाद connection, commit करना जुरूदी होता है, commit, और connection को close करना, अगर क्लोज नहीं करूँगा, तो फिर इंसर्ट नहीं हो, connection क्लोज करना, इतने कोई बाद रन करका देखता है, एक और की इंपॉर्टन जब हम प्रोग्राम को रन कराएंगे, तो Excel sheet must be closed, जब जावा के तुरू Excel के अंदर connection करेंगे, तो यह Excel sheet खुली भी नहीं होनी चाहिए, इस Excel sheet को बंद करका रखना पड़ेगा, यह इंपॉर्टन अगर यह Excel sheet खुली रहेगी, और आप साथ में अब इसको रन कराते हैं, दोबार से, तो पहले connection करा हो उसने, और फिल लिखकर आगे record insert, यह बड़ चेक करते हैं, अब मेरे को Excel को ओपन करका चेक करना है, तो Excel बंद रहनी की तभी insert होगा, नहीं तो error देते हैं, अब इसको ओपन करते हैं, तो आपन करते हैं, तो आपन कर आपका report insert होगा, प्रियक्मारी तोंटे का हुआ, तो इस तरीके से, जैसे मैं, ब्राउसर का कंटोर लिरा था जावा कसी की, और जो काम में, manually कर रहा था ब्रााॉसर करने मैंनोली तो मों लोग एक्सरीव को ओपन करके और एक्सरे मेंसे डाज़ागड डाट के जाध्य करा सकते हैं यह रीड कर सकते हैं वह काम मैं जावा के परूग्राम के थुछ तो उसके लिए सबसरे पहले तो आप को इस वर्गुप को ओपन करने हैं इससे स्टेश्ट प बताये था वह उसको ऑटोबेंट करा लाया वैसे इसके लिए भी यह ड्राइवर चाहिए तो यह ड्राइवर हमारे को रेजिस्टर कराना पर के लिए और यह ड्राइवर के लिए हम लोगे ने डिपेंडेंसी आपको भी दिखाई थी पी उन्रॉक्षट अधर ने तर उसके पाद ड्राइवर मैंगेजर हमारा जहां से आरे स्कुल पैके से गैट करेंगे उस वर्क बुक से कैनेक्शन इस्टैफिश करें और उसके बाद अब हमको एक इंसर्ट करने की स्टेट्मेंट बरानी से पहले स्टेट्मेंट बराने पड़ाएगा ऑपजेक्ट क्योंकि स्टे अब सेलेक्ट करने के लिए भी मेरेको कनेक्शन तो करने पड़ेगा बिना कनेक्शन करें वे तो तो इसलिए मैंने वन टाइम ही लिख दिया तो यह एक्स्टैंट फिर से वापिस से लिए यह जैंट क्लास जो भी नाम से बनाओ एक्स्टैंट के बेना कनेक्शन करें आप ना शेक्ट कर सकते ना अबड़ कर सकते ना सेलेक्शन करना पहले जरूर की उपकर पेला इसके बाद अपना पूर्बा मेंतर बना दित है पॉब्लिक वर्ड इनेक्ट टाटा और इनेरेटिव मेंतर पनेक्ट तू वर्पुक्ड तो इस अक्सेप्शन यहां पर अपने हिसाफ से अपने मशीन के अंदर जो पाथ दे रखा है कि वह पाथ तो यह पहले स्टेप होगे कनेक्शन होगे कनेक्शन होने कवाद फिर दूसर स्टेप्स भी सेम रहेगा इस स्टेट्मेंट इस जिए इस स्टेट्मेंट के लिए हम लोग आपर इसको इंपोर्ट कर सकते हैं इस स्टेट्मेंट इस स्टेट्मेंट नहीं को आप खाली आप नहीं पर इंपोर्ट जाएगा अब यहां पर हम लोग पिछली बाह लिख रहे थे एंप्डेट अप्डेट मेंज एड कर रहे थे टेबल पर इस तो आपकी बार हम लोग कह लिखेंगे इस टीम दौट एग्जुट प्रूट प्रूट पर अप्डेट का मतलब होता है टेबल पर प्रेट करना उजबिए निए सट करना है सब्सक्राइब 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 तो सब्सक्राइब एक रिजल्ट जो आएगा वह इस रिजल्ट सेट में रिजल्ट सेट आएगा तो यह रिजल्ट यहां पर इस रिजल्ट सेट पर जाकर अब हम पता नहीं कि कितने रिपाउट्स है तसलों वाइल का लूप लगा लेते हैं और और जानी तो आरेज ईकाम करता है तो इससे करिएगा नेक्सर पर जाएगा पर नेक्स रिकॉल्ट पर जाएगा तो जब तक नेक्स नेक्स रिकॉल्ट मिलेंगे हूँसे सो तब थे धर यूज वह वाइलियू até रिक लूप क्या करेंगा RS.next, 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 RS.next क्या क्या का क्म करता है? रिक रॉर्ड को पोइंट कर रहे, तुरा लाइक रिक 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 रॉल्ड है, यह रिक रॉल्ड है और यहां पर हम लोगों न भी देखा, कि select start from sheet 1, क्या कर रहा है, सारे के सारे recalled को result set में store कर रहा है, और result set क्या कर रहा है, एक एक करको उस recalled को निकाले का, rs.next, rs.next, जब तक है, जब तक rs.next चलते जाएगा, जैसे यह आपर खतम हुआ, तो तर्मिल को ज़रा, तो while true, जब तक true मिल रहा है, जब तक next, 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 recall मिल रहा है, तब तक move करा रहा है, इसके बाद, rs.get string, जो कि मेरे को first name get करना है, एक को लूब का नाप, यह पॉलम का index, rs.get string, पॉलम नंबर वन, यह पहले यहाँ पर रहा है, पर गया, और फिर आप इसके अंदर मेरे को पॉलम नंबर वन निकालना है, पॉलम नंबर टू निकालना है, पॉलम नंबर थी निकालना है, यह पॉलम नंबर वन, का करेगा, इस्टिंग रेटर करेगा, इस्टिंग F2, फिर दुबार से दूसरा भी string है L name rs.get string following number 2 और इसरा मेरा age था age int है आपको get के अंदर देखों यहाँ पर आपको int भी मिल जाएगा get byte भी मिल जाएगा get short भी मिल जाएगा get double भी मिल जाएगा तो अगर आपने आपर यहाँ पर decimal में value लिखने हुए तो get double हो जाएगा तो इस तरीके से आपने इससा method है तो भी get method है get int column number column number तो यह तो यह एक तो result.net rs.net record और जिस कर रहा है और जिस record को उसके call उसके call ने कालेगा call number 3 तो और और अगर string type int string int type को data तो यह fetch कर रहा है और इसके बाल मैं इसको print करा देता हूँ और दो और जुत तो यह उस पैसे पीध जाए जब काते यह जब कर दो यह ढए तो यह बतो इवका रहां रहां जरका जिए पागोविन आपर आपको प्रेंजर आपको आपकर जो हमने एक्सेल में डाटा इस्टो करा रहा रहा है वो डाटा हमारे को जावा से अंदर बापिस्टे मिल गया कि लिए तोस्का मसर्ट कि हम हम कैकर रहा है हम लोग हैं कि हम लोग है जिज़ कर रहे हैं जीर्डीक्ति लाइब्रेरी को शील की लाइब्रेडी को au nä examine का शील की लाइब्रेडी को यूज कर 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 नोبلग हैं व लोग हां एकटोंड करिए का हूं है कौन है आपी रहा आ रहो आ रहो आ रहो अरे रेतों एक मुट्ट आवी दीशी आए आजरा वो टेबल के पड़े है ना कराता रहा है। जा रुपो दो कर अट भी बने पंट आपके कोड़ा है जो परोग के तो प्रादी आखेँ की बोले की कि मदुटा आपके की सकतीं को राओंगे बने आपके कीवेन की कानल प्राद की अबादा एका आपनले के पामोजय की में राद ॉटाशन आपके की एक जानल आपके सबस्क्राइब करदेगे इस दो कर दो हमारे करगा है। प्जार दिखा देने, तो आई और या देनो को तैनल देन, उन्हार राजओ देन पर दानों, जाई मुझेश्ट्रा टोचिता राजा दाय मुझेश्ट्र है, ठीके जी, क्लियर एद नी बस तो हलो आप तो थाव पूट तो इस तर्एक ने को किया है अभी जैसे अम लोगा ने पहले अब यह किया तो भी मैंने बिना sellers करना का नगा अब आगर यह सेलेनियम नियुक्त ग", को मेरेको ब्डाउजर भी हो पं전 करना punching और ब्राउजर open करने का तो यह रही आरही है तो मेरे को इसी में तरही जो भी कुछ इससरी के कुछ इंफोर्मिशन नहीं मेंoscope करना है तो उसकेंदे हम लोग डॉपटन लिसकेंदे जाकर सारे के सारी इतने भी स्टेट्स है उनको उनका नाम गट कर रहे थी मैंने ब्राउज वर गया था जाका मैंने जाका फॉंट का साइज और कलर रहा था फोल लेकिन वह सही है की गलत है यह चीजसे हम लोगों ने नहीं चेक करें तो वो इंफर्मिशन अब आपको कैसे पता चले कर सही है कि कहला तब यह तो मैंने वहां से वेबसाइट से डाटा रीट कर रहा हूं तो उस केस में हम लोग यह हमको मुल्टिपल ब्राउजर्स ओपन करने है अलग अलग तो उस केस में हम लोग क्या कर सकते हैं एक्सल से डाटा को रीट कर सकते हैं और वापिस से मैच करवाकर राइट करवा सकते हैं तो उस तरीके के एक्जाम्पल हम लोग कर सकते हैं तो उसक आप उन पैकेज में प्रोडे आप प्रोडे कर चुखे हैं तो इसलिये मैं यहीं से पॉपी कर रहा हूं जैसे पेज.java मैंने बनाय था तो यह माविन पुझद भी वैसे जैसे नॉर्मल जवा पुझद भी एड़ांटेगा है कि आपको आपको अलग से आड़ करने की जोड़त पड़ेगी बाग की सब कुछ वैसे यह तो मैं आपर जैसे इसको तो देखिए यह वही पेज रोट जावा जैसे आपने बनाए था भी पॉबिक क्लास पेज और ग्लोबल वेडिवल कनेक्शन बना दिया था ओपन ब्राउजर में वही सब चीजे लिखी हुए जैसे भी हम लोगों ने पहले लिखी थी ठीक है अब इन सब कीजों कॉटा देते हैं कि आपके हैं झाल झाल कर दो जाएं जाएं तर जाएं तर इस जाएं तरभ आपको कुछ आपको तक सब्सक्राइब दाएं ना आपको पता दिए ला ऊब्सक्राइब पता ही है औरु मैं ने पी आपको बता है तो एक है के लास्ट पेज हम लोग ने जैसे पहले बनाई जैसे बनाए था इसे ही बना हूँ नेवीगेट टू यू आरे इसके अभी अभी आपको जबवत नहीं है उसको टाल जाए हुआ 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 है इंप्लिसिटली बेट पता ही है उसके लावा क्लोज ब्राउजर हमको पता ही है अब यहां पर आकर मैंने जो काम अभी हम लोगे नहीं यहां पर कनेक्ट वर्क बुक के अंदर लिखा था यहां पर हम लोगों ने क्या करा जैसे हम लोगों ने यहां पर वेब ड्राइवर ड्राइवर द्राइवर इसको टूनल लिखा था वैसे यहां पर अब लेक्ट करनेक्शन और इसका मतलब कि हमने इसी पेज डॉट जावा में जो नोगों ने पहले बनाई थी उसी के अंदर यह मैं वेब ड्राइवर को भी निश्लाइज कर रहा हूं और साथ में मेरेको एक्सेल से कनेक्शन करना है तो वह कनेक्शन पॉन इसको टूनल भ जाते अपूं फैनल भॉन नम का मैसर बना रहा था कि Turnock को बना रहा है वहीं पर ही मैं ने एक और मैसर बना लिया एक वर्क्ट किसी भी नाम से बणा लो ज्ताया था लर्छ पाथ में और यहां पर हम लोग ने डॉर राइवर को और रिसर कराएग जैसे ख़ी दिखाया था और उसका नाम ने दिया तो अब इसका मतलब की जब भी मेरे को कोई test case लिखना है और मैं test case के अंदर extends page करूँगा तो extends page में जैसे मेरे को open browser इनहरेट हो रहा था close browser इनहरेट हो रहा था वैसे make workbook connection भी इनहरेट हो जाएगा तो यह अब अलग से मेरे को यह भी में delete कर दे रहे हो क्योंकि अभी इसकी मेरे को समझाने के लिए लिखा था और नहीं तो जाहने देते चलो पर बात नी लेकिन अभी मेरे को जो है जासे test case लिखने आगे अपना तो मैं अब रेक्लिक करूंगा new लिखूंगा class लिखूंगा और class के अंदर for example मेरे को यहाँ पर for example resolution test ना उसे test लिखा main को चेक करा तो यहाँ पर आकर हम लोग जैसे पहले extends page करने से वैसे थी तो माविल में ऐसे कुछ नहीं कि लिखने के तरीका को चेंज होगा या concept को चेंज होगा सब कुछ वैसे को ऐसे extends page अगर आपका माविल प्रोजेट एक बार को नहीं भी बनता तो भी हम लोग सिंपल प्रोजेट के अंतर भी एक काम कर सकते हैं जैसे भी हम लोग बना रहे थे लेकिन बस अपको उसकी आपको अलग से जार फाइल अपने प्रोजेट में अड़ करने पड़ेंगा तो आप अपको डाउनलूड करकर फिर एक्स्टरनल जार करकर उसको अड़ करने पुड़ेगी तो ऐसे नहीं कि आपको नॉर्मल अगर प्रोजेट बना रहे थे हमने बिना उसका क्या नाम है जैसे मैंने नीचे से कॉपी कर रहा है तो वह पर नीचे जो मेरा प्रोजेट बना और इसमें जाकर अब हम क्या कर सकते हैं जैसे उसी तरीके से हम लोग यहां पर अब मेक वर्बुक कनेक्शन को भी इसमाल कर सकते हैं तो दोनों चीज़ हमें एकठा कमबाइन कर सकता हूं तो सेलेनियम वाला कोड भी चल जाएगा इस प्रोग्राम में ड्राइवर डॉट करकर और चहांब मेरे को एक्सल कनेक्शन करना ह तो वहांब मेरा कॉन डॉट करकर भी एक्सल कुट हो जाएगा तो वह चीज़ हम नेस्ट प्राइवर देखते हैं कि कि इस तरीके से सेलेनियम के साथ हम लोग जीडिवीजी को साथ में एड़ करगा एक टैस्ट करते हैं तो तो आज में लोग ने देखा कि कैसे हम डाटा और सेलेट कर सकते हैं तो लेक्स लाजमें फेस तीस तो लोग सीलीनियम करते हैं